जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे से होंगे। आइए दोस्तों, एक छोटी सी वीडियो में और जल्दी से एक रिवीजन क्लास के तौर पे हम देख लेते हैं कि परीक्षण क्या होता है और परीक्षण के जो प्रकार हैं वो क्या होते हैं, उसके बारे में कैसे क्या लिखना है। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले इस जानते हैं कि परीक्षा क्या होती है, परीक्षा किसे कहते हैं। तो इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसे आप नहीं जानते हैं, सब कुछ जानते हैं, बस शब्दों में कैसे लिखना है। आइए थोड़ा सा मैं उसकी सहायता करता हूँ। छात्रों की उपलब्धि से संबंधित प्रमाणों को इकट्ठा करने की प्रक्रिया परीक्षा या एग्जामिनेशन या टेस्ट कहलाती है। ठीक है, कि उसने कितना उपलब्धि हासिल किया इसके प्रमाण आपको इकट्ठा करना है। इस प्रक्रिया में परीक्षणों की रचना करना, प्रशासन परीक्षाओं का संचालन करना, उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन करना तथा छात्रों की उपलब्धि आदि सूचित करना शामिल होता है। ठीक है, अब आइए, किसी क्षेत्र में छात्रों की उपलब्धि अथवा योग्यता की जांच के लिए प्रक्रिया प्रयुक्त की जाती है, उसे क्या कहते हैं? परीक्षा कहते हैं कि उसकी कितनी योग्यता है, उसकी क्या उसकी क्षमता है। इन चीज़ों को जानने के लिए हम क्या करते हैं? परीक्षा करते हैं और इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? परीक्षा कहते हैं। परिभाषा की बात करें तो कोठारी कमीशन ने कहा था कि मूल्यांकन या परीक्षा एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो शिक्षा की संपूर्ण प्रणाली का अभिन्न अंग है, जिसका शैक्षिक उद्देश्यों से घनिष्ठ संबंध है। यह छात्र को पढ़ने की आदतों एवं अध्यापक के पढ़ाने की पद्धति पर गहरा प्रभाव डालता है तथा इस प्रकार यह न केवल शैक्षिक निष्पत्ति के मापने अपितु इसके सुधार में भी सहायक होता है। निष्पत्ति का मतलब कि बच्चे को कितना हासिल हुआ, उपलब्धि। ठीक है, तो परीक्षा की यह हो गई परिभाषा कोठारी कमीशन के अनुसार। चलिए परीक्षाओं के प्रकार की बात करें तो इसको थोड़ी देर के लिए हम साइड करते हैं। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि परीक्षा हमेशा आकलन करने में मददगार रही है, परीक्षाओं के लाभ बताइए। अब परीक्षा से क्या लाभ होता है? देखिए, अध्यापक अपनी शिक्षा के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रयासरत रहे, मार्गदर्शन में सहयोगी होता है, छात्रों के वास्तविक मूल्यांकन हो सकता है। ठीक है, परीक्षा के उद्देश्य स्पष्टीकरण हो सकते हैं, परीक्षा पास करने पर सर्टिफिकेट मिल सकता है कि चलो बच्चा ये इसने ये परीक्षा पास की है। छात्रों की उन्नति तथा प्रगति का आकलन हो सकता है, छात्र उसमें जिसे छात्रवृत्ति प्रदान करने में सहायक होता है। विद्यालय विश्वविद्यालय अध्यापक की निपुणता की जांच करने के हेतु सहायक होता है। और पाठ्यक्रम में अगर मान लीजिए पाठ हम जब टेस्ट लेते हैं तो हमें समझ में आता है कि पाठ्यक्रम में कहीं कुछ चेंज या बदलाव करना है या नहीं करना है, तो ये चीज़ें हो गई। अब आइए, सबसे बेहतरीन जिसके बारे में बात करना है वो क्या है, वो है आप वो है दोस्तों आपको परीक्षणों के प्रकार। दोस्तों इतने सारे प्रकार हैं आपसे कि अब क्या करें। देखिए, प्रशासन के आधार पर व्यक्तिगत परीक्षण होता है और सामूहिक परीक्षण होता है, मानकीकृत या अमानकीकृत या अध्यापक निर्मित। दोस्तों ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट कर लीजिए। मानकीकरण सॉरी मानकीकरणों के आधार पर परीक्षण होते हैं, एक मानकीकृत जिसको स्टैंडर्डाइज कहते हैं, ठीक है, दूसरा है अमानकीकृत या फिर अध्यापक निर्मित। अभी इसको देखेंगे किसको क्या कहते हैं, अभी इसको देखेंगे। चलिए अब हम बात कर लेते हैं फलांग के आधार पर आत्मनिष्ठ परीक्षण, वस्तुनिष्ठ परीक्षण।
बहुत सारे प्रकार हैं आपके। रूप के आधार पर गति या शक्ति, माध्यम के आधार पर पेपर, पेंसिल परीक्षण, निष्पाद, मिश्रित, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे बुद्धि परीक्षण, सृजनात्मक परीक्षण, अभियोग्यता परीक्षण, मानकीकृत अध्यापक निर्मित, अध्यापक निर्मित भी कई होते हैं, निबंधनात्मक, वस्तुस्थ और निदानात्मक। निदानात्मक भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब आइए हम उन परीक्ष, इन सारे परीक्षणों को हम नहीं देख सकते, देखना संभव भी नहीं है और समय का भी ख्याल रखना है। तो हमने क्या किया, पिछले पाँच सालों में जितने भी परीक्षण के प्रकार या परीक्षणों से सवाल पूछे गए मैंने यहाँ पे नोट कर लिया, ठीक है। अब आप इसमें देखिए कि आपसे प्रश्न पूछे गए हैं। प्रमाणीकृत परीक्षण, अभिवृत्ति परीक्षण और अभिक्षमता परीक्षण, ठीक है। शिक्षक निर्मित परीक्षण, सेमेस्टर परीक्षण, ठीक है, परीक्षा निर्माण के सामान्य सिद्धांत और शिक्षक निर्मित परीक्षण फिर से पूछा गया है। निबंधनात्मक परीक्षण की मुख्य विशेषताएं क्या हैं, वर्णन करिए। निबंधनात्मक परीक्षण, निष्पत्ति जिसको कहते हैं उपलब्धि परीक्षण, तो निष्पत्ति परीक्षण, वस्तुनिष्ठ परीक्षण, ठीक है। और एक इसकी ये तो सामान्य प्रश्न है। निदानात्मक एवं उपचारात्मक शिक्षण, मौखिक परीक्षण के गुण, ग्रेडिंग क्या है, प्रयोगात्मक प्रारूप। तो ठीक है, हमने क्या किया कि पिछले पाँच सालों में 2017 से लेके 2017 से लेके 2021 तक के जितने भी प्रश्न हैं उन प्रश्नों को हमने यहाँ पे नोट कर लिया। अब हम इन प्रश्नों को देखेंगे, इनके प्रकारों को पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं दोस्तों। शुरू हम करेंगे यहाँ से, और केवल समझना है, बिल्कुल रटना नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसको लिखना आपको अपने शब्दों में। निबंधनात्मक परीक्षण यानी कि Essay type test है। What is essay type test, ठीक है, Essay type test क्या होता है? तो देखिए भाई सिंपल सी बात है, निबंधनात्मक परीक्षण से अभिप्राय ऐसी परीक्षा से है जिसमें विद्यार्थी पूछे गए प्रश्नों का उत्तर निबंध के रूप में प्रस्तुत करता है। इसमें विद्यार्थी अपने विचारों को स्वतंत्र रूप से व्यक्त करता है, इस जिसमें उसके व्यक्तित्व की स्पष्ट छाप प्रतिबिंबित होती है। इसके माध्यम से व्यक्ति की उपलब्धि के साथ साथ उसकी अभिव्यक्ति, उसका एटीट्यूड, उसकी सोच उस कैसा है, हम ये भी चेक कर सकते हैं, और साथ ही साथ लेखन क्षमता तथा व्यक्तित्व का मूल्यांकन हो जाता है, ठीक है। जब हम विस्तृत प्रश्न, जब निबंधात्मक निबंधनात्मक परीक्षण लेते हैं तो बच्चे की लेखन क्षमता, उसकी व्यक्तित्व, उसकी अभिव्यक्ति, इन सभी चीज़ों का परीक्षण होता है। कोई दिक्कत आप लिख लेंगे, चलिए बहुत सही। निबंधनात्मक परीक्षण की विशेषताओं में फिर से वही बात हो गई कि उनके विचारों के समाधान करती है जिन जिनका उत्तर देने का उच्च मानसिक योग्यता की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। सामान्य की बात नहीं है निबंधनात्मक। अब इतने ज़्यादा शब्द भंडार बच्चे वही लाएंगे ना जिसकी मानसिक क्षमता अच्छी होगी, जो बच्चे मेहनती होंगे। इसमें विद्यार्थी को स्पष्ट एवं प्रभावशाली विधि से अपने विचार को व्यक्त करने का अवसर मिलता है। इसमें विशिष्ट अध्ययन विधि में सहायता होती है। इस परीक्षा द्वारा सूचना प्राप्ति, चिंतन चिंतन कितना बच्चा सोच सकता है, कितना डीप समझ सकता है, अध्ययन दक्षता, कार्य करने की आदतों जैसे का उद्देश्य मापन होता है कि बच्चा कार्य कितना उसका मन लग रहा है पढ़ाई में। ये परीक्षाएं पहचान की अपेक्षा प्रत्यास्मरण तथ्यों एवं उनके संबंधों का अवबोध कराने के उच्च स्तर पर सोचने की प्रेरणा देती है। यह परीक्षा रचना की दृष्टि से अधिक, रचना कैसे आप रचना करते हैं शब्दों को और वाक्यों को। चलिए अब बात कर लेते हैं निबंधात्मक परीक्षण के प्रकार। ठीक है, तो वर्णात्मक, व्याख्यात्मक, आलोचनात्मक, तुलनात्मक। इसके कहने का मतलब यह है कि कई बार आपसे पूछा जाता है कि आप इस चीज़ का वर्णन करिए। ठीक है, जैसे कि आप कहीं मेला घूमने गए थे, मेले में देखे चीज़ों का वर्णन करिए। व्याख्यात्मक, कोई आपसे शब्द दे देगा कि शिक्षा मनुष्य के लिए सबसे ज़रूरी है, इसकी व्याख्या करिए। तो ये सारी चीज़ें निबंधात्मक परीक्षण लिख। आलोचनात्मक, आप आलोचना करिए, जैसे कि आ, कुछ परिवार महिलाओं को शिक्षा देने से रोकता है, इस चीज़ की आप आलोचना करिए। तुलनात्मक या तुलना करिए, भारत की संस्कृति और वेस्टर्न संस्कृति से आप क्या करिए, तुलना करिए। तो इस प्रकार के प्रश्न क्या होता है, परीक्षण कैसे आते हैं, निबंधात्मक परीक्षण के अंदर आते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बहुत अच्छा दोस्तों। चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट एक और हम टॉपिक देखेंगे, मानकीकृत परीक्षण या प्रमाणीकृत परीक्षण। इसको बड़ा ध्यान से आपको समझना पड़ेगा। यह ऐसे परीक्षण जो शिक्षा शास्त्रियों, मनोवैज्ञानिक अनुसंधान संस्थाओं द्वारा अनेक विषयों की सहायता से बनाए जाते हैं और एक विशाल समूह पर प्रकाशित प्रशासित करके विश्वसनीयता, वैधता एवं मानकों का निर्धारण किया जाता है, मानकीकृत परीक्षण कहलाते हैं। अब इसका थोड़ा समझ लीजिए। आपके बीएड एंट्रेंस एग्जाम्स में जो पेपर हुआ था वो आसानी से पेपर नहीं हो जाता है, उसमें बड़े शिक्षा शास्त्री, मनोवैज्ञानिक, कुछ रिसर्च टीम, ठीक है, इनकी सहायता से वो सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। बड़े पैमाने पर उसको प्रशासित किया जाता है और ये भी चेक किया जाता है कि वो कितनी विश्वसनीयता वैध है कि नहीं और मानक स्तर के निर्धारित। तो वो परीक्षाएँ जो स्टैंडर्ड, मानकीकृत, प्रमाणित होती हैं, मतलब एक स्टैंडर्डाइज होती है, जैसे बीएड का एग्जाम होना, ठीक है, टेट का पेपर होना, ये सारी चीज़ें क्या किसके अंतर्गत आती हैं, ये सारी चीज़ें आती हैं स्टैंडर्डाइजेशन या मानकीकृत परीक्षण के अंतर्गत आती हैं, प्रमाणीकृत परीक्षण के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, वास्तव में परीक्षा के मानकीकरण में केवल वैधता, विश्वसनीयता या मानकों को ज्ञात करना ही पर्याप्त नहीं है, इसके साथ ही साथ परीक्षण प्रशासन की विधि तथा फलांक प्रक्रियाओं को निश्चित करने भी आवश्यक होता है। इस संबंध में N S, N S T C ने लिखा है, मानकीकरण का तात्पर्य परीक्षा की प्रशासन एवं फलांक विधि में एक रूपता से है। अब मान लीजिए आई ई एस चाहे यू पी एस सी मान लीजिए, यू पी एस सी, तो यू पी एस सी की जो पेपर होती है वो क्या होती है, स्टैंडर्ड यानी कि प्रमाणीकृत होती है। उसमें हमें ये भी चेक करना होता है कि परीक्षा प्रशासन की विधि एवं फलांक प्रक्रिया को निश्चित करना आवश्यक होता है। ठीक है, तो ये दोस्तों हो गया हमारा स्टैंडर्डाइज। स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब वो होता है कि जो हमें कई लोगों के मिल के शिक्षा शास्त्री, मनोविज्ञान, हर एक चीज़ों को समेहित करके विशाल समूह बना के उस पर रिसर्च करके हमें बनाई जाती है स्टैंडर्डाइज, ठीक है। अब इसके बारे में अगर हम विशेषता की बात करें तो क्या होता है, चलिए अगर हम इसके अन्य बिंदुओं को देखें, जैसे इसकी विशेषता क्या है, तो इसकी विशेषता ये है भाई कि ये शिक्षा शास्त्रियों के सहयोग से बनता है, मनोवैज्ञानिकों के सहयोग से बनता है, कई अनुसंधान संस्थाएं, अनुसंधानी संस्थाएं इसमें लगी रहती हैं, ये विश्वसनीय होता है, वैध होता है, ठीक है। ये क्या हो गई, इसकी विशेषताएं हो गई। चलिए ठीक है, इसके बारे में आप लिख सकते हैं। चलिए अब हम देखते हैं व्यक्तिगत परीक्षण। नहीं, व्यक्तिगत परीक्षण से पहले हम एक देख लेते हैं अध्यापक परीक्षण, ठीक है, अध्यापक निर्मित परीक्षण, ठीक है। एक हमारा हो गया मानकीकृत प्रमाणीकृत स्टैंडर्डाइजेशन, दूसरा हमारा हो गया अध्यापक निर्मित। अब अध्यापक निर्मित में आपका बहुत बड़ा समूह नहीं होता कि आपके कई यूनिवर्सिटी से मिलके एक साथ एग्जाम कर, नहीं। अध्यापक निर्मित में क्या होता है कि अध्यापक वे जिनमें अध्यापक अपने प्रयोग के लिए समय समय पर बनाते हैं, अध्यापक या विश्वविद्यालय स्वयं अपने खुद के लिए बनाता है, ठीक है। इनका प्रयोग केवल स्कूल में ही किया जा सकता है, स्कूल से बाहर नहीं। कभी भी कुछ अध्यापक मिलकर भी इन परीक्षणों की रचना करते हैं। मानकीकृत परीक्षण की भांति इन परीक्षणों की में भी वस्तुनिष्ठ पदों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। किसी भी विशेष परिस्थिति में इनका प्रकाशन भी किया जाता है, लेकिन फिर भी अध्यापक निर्मित परीक्षण मानकीकृत परीक्षण नहीं हो पाते, क्योंकि मानकीकृत परीक्षण मतलब b.Ed का एग्जाम्स लेना मतलब आपको पूरे यूपी का b.Ed का आप एंट्रेंस एग्जाम ले रहे हैं, जबकि किसी एक कक्षा का एग्जाम लेना वो आपका व्यक्तिगत है। समझ में आ गई, बहुत अच्छी। मानकीकृत परीक्षणों के समान वैध तथा विश्वसनीय नहीं होते, ठीक है। चलिए, इसलिए स्कूल के बाहर इनकी उपयोगिता नहीं होती। अध्यापक निर्मित परीक्षणों में निबंधात्मक, वस्तुनिष्ठ, निदानात्मक परीक्षणों को सम्मिलित किया जाता है। चलिए समझ में आ गया दोस्तों, अध्यापक निर्मित और मानकीकृत परीक्षणों का समझ आ गया, इन दोनों में अंतर आप कर लेंगे। चलिए बहुत से अब आइए, अब हम देख लेते हैं इस चीज़ को जो था कि व्यक्तिगत परीक्षण। व्यक्तिगत परीक्षण ये सब प्रकार है, ठीक है, सब अलग अलग पूछे जाते हैं, कभी ऐसा नहीं पूछेगा प्रकार, आपको अलग अलग पूछेगा तो आप इस प्रकार से हेडिंग डाल के लिखिए। व्यक्तिगत परीक्षण में क्या होता है दोस्तों, व्यक्तिगत परीक्षण एक समय केवल एक ही व्यक्ति का अध्ययन किया जाता है या फिर परीक्षण किया जाता है। इनमें परीक्षक को परीक्षार्थी के साथ आत्मीय संबंध स्थापित करना आवश्यक होता है, अतः इसके लिए कुशल एवं प्रशिक्षित परीक्षक की आवश्यकता होती है। व्यक्तिगत परीक्षणों में शाब्दिक के साथ साथ क्रियात्मक पद भी होते हैं, जैसे भाटिया बैटरी बुद्धि परीक्षण, ठीक है। इन परीक्षणों से प्राप्त, ये एक एग्जाम्पल है जिसे किया गया था। इन परीक्षण से प्राप्त परिणाम अधिक विश्वसनीय होते हैं क्योंकि व्यक्तिगत तौर पे आप इंटरव्यू लेके कर रहे हैं, उसके साथ व्यक्तिगत लिखित तौर पे कर रहे हैं, या मतलब वन बाई वन, ठीक है। क्योंकि परीक्षण का संपूर्ण परिस्थितियों पर परीक्षक का पूरा नियंत्रण होता है। बिना बीने साइमन बुद्धि परीक्षण व्यक्तिगत परीक्षण का एक अच्छा उदाहरण है, ठीक है। ये कुछ उदाहरण है, समझ में आ गया। व्यक्तिगत मतलब वन बाई वन, ठीक है, पर्सनली आप उसका टेस्ट ले रहे हैं। निबंधनात्मक हम देख चुके हैं। वस्तुनिष्ठ परीक्षण की बात करें, वस्तुनिष्ठ एक होता है, वस्तुनिष्ठ का मतलब जैसे अति लघु उत्तरीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न वस्तुनिष्ठ के अंदर आते हैं, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी वस्तुनिष्ठ परीक्षण के, मतलब इनको छोटे शब्दों में लिखना है। जैसे अध्यापक निर्मित वस्तुनिष्ठ परीक्षण में विषय में संबंधित छोटे, सरल एवं स्पष्ट प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे भारत के प्रधानमंत्री हैं, कौन है? श्री नरेंद्र मोदी। तो इस प्रकार के छोटे प्रश्न जिनका उत्तर निश्चित होता है, यह उत्तर विद्यार्थी को निश्चित प्रकार से संक्षेप में देना होता है। जैसे परिवार शिक्षा का अनौपचारिक साधन है या नहीं है, बताइए है या नहीं है? बिल्कुल है। चलिए, इस प्रकार के परीक्षण में फलांकन सरल एवं वस्तुनिष्ठ होते हैं। परीक्षक के निर्णय या राय का कोई प्रभाव विद्यार्थियों के अंकों पर नहीं पड़ता तथा विभिन्न परीक्षकों द्वारा विभिन्न समय पर उत्तर प्राप्तांक मूल्यांकन के एक ही साथ। अब इसका कहने का मतलब यह है वस्तुनिष्ठ, जैसे कि मान लीजिए सही गलत, ट्रू और फॉल्स, सही और गलत, ठीक है, ये भी वस्तुनिष्ठ परीक्षण के आती है। अब इसमें जो है परीक्षक के निर्णय या राय का कोई पर, अब मान लीजिए बच्चे ने कहा, जैसे सवाल आपसे पूछा गया कि भारत के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, अब बच्चे ने कहा ट्रू, अब परीक्षक का निर्णय और राय इस पर फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो सत्य है, जो ट्रू है वो ट्रू ही रहेगा, जो फॉल्स है वो फॉल्स ही रहेगा, ठीक है। इसके अलावा मैच आता है ए और बी को कॉलम मिलाने वाला, ये भी वस्तुनिष्ठ परीक्षण के अंतर्गत आता है। फिल इन द ब्लैंक्स भी वस्तुनिष्ठ परीक्षण के आता है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। तो ये दोस्तों ये बहुत सरल होते हैं और ये बहुत विश्वसनीय होते हैं, ठीक है। अब इसकी व्यवस्था, इसकी विशेषता अगर आपसे पूछ दे वस्तुनिष्ठ परीक्षण की विशेषता, तो आप लिखिए समय कम लगता है, ऊर्जा का बचत होता है, धन कम लगता है, इसकी विश्वसनीयता अधिक होती है, वैध अलग होता अलग होता है, शिक्षकों के अपने विचार का इस पर असर नहीं पड़ता। ये इसकी क्या हो गए, विशेषता हो गई, इसके लाभ हो गए। इसकी हानि की बात करें तो हानि इसका ये है कि बच्चों को अपने विचार व्यक्त करने का मौका नहीं मिलता, ठीक है। अब जैसे कोई प्रश्न है तो ट्रू है, तो क्यों ट्रू है? नहीं भैया, क्यों ट्रू है आपसे किसी ने पूछा ही नहीं, आप अपने विचार अपने पास रखिए, इसमें अपने विचार व्यक्त करने का मौका नहीं मिलता, ठीक है। चलिए, और इसमें एक और चीज़ है कि बच्चे अनुमान के तौर पे भी कर सकते हैं। मान लीजिए एक बच्चा पूरा दिन मेहनत करके गया और एग्ज़ाम दे रहा है और कोई बच्चा बस ऐसे ही गेस मार के लिख दिया, तो इसमें अनुमान की भी संभावनाएं होती है। तो इस प्रकार से आप वस्तुनिष्ठ परीक्षण के बारे में लिखिएगा। चलिए, बहुत अच्छा लिख सकते हैं। अब आइए रुचि परीक्षण। रुचि परीक्षण का मतलब जब हम ये देखते हैं कि बच्चे की रुचि किस विषय में है, इस चीज़ की परीक्षण करते हैं, तो रुचि किसी अनुभव में लीन होने एवं उसमें संलग्न होने की प्रवृत्ति है। रुचि प्रेरित होकर व्यक्ति किसी वस्तु या विषय के प्रति आकर्षित होता है, उस पर ध्यान देता है। शैक्षिक तथा व्यावसायिक क्षेत्रों में बालक की रुचि का मापन विभिन्न रुचि परीक्षणों के द्वारा किया जाता है ताकि तदनुसार उसे निर्देशित दिया जा सके। कुलश्रेष्ठ का शैक्षिक एवं व्यावसायिक रुचि प्राप्त, स्ट्रांग का व्यावसायिक रुचि प्राप्त के परीक्षण हैं। ये कुछ एग्जाम्पल दिए गए। कुलश्रेष्ठ का शैक्षिक एवं व्यावसायिक रुचि प्राप्त है, स्ट्रांग का व्यावसायिक, ये क्या है इसके एग्जाम। रुचि परीक्षण का मतलब जब हम किसी बच्चे के इंटरेस्ट, रुचि, इसको अभिरुचि भी कहते हैं, कि हम परीक्षण करते हैं ये जानने के लिए कि बच्चे की रुचि किस में है और उसको हम और बढ़ावा दे सकें। चलिए, बहुत अच्छा प्रश्न दोस्तों ये है आपका अभियोग्यता परीक्षण। इसको अभियोग्यता परीक्षण को हम अभिक्षमता परीक्षण भी कहते हैं, ठीक है। इंग्लिश में इसको कहते हैं आ, इसको कहते हैं एप्टीट्यूड टेस्ट। चलिए ठीक है, अब बात करते हैं। अभियोग्यता मनुष्य किसी विश, विशी, किसी विशेष प्रकार के कार्य करने की वर्तमान क्षमता को कहते हैं, वो उसकी योग्यता कितनी है, ठीक है। तो किसी विशेष प्रकार कार्य करने की क्षमता को योग्यता कहते हैं। अभियोग्यता में जन्मजात योग्यता के साथ साथ परिशिक्षण प्रशिक्षण तथा अनुभव का भी प्रभाव पड़ता है, ठीक है। अब अभियोग्यता परीक्षण को दो प्रकार होते हैं, भेदक परीक्षण और विशिष्ट अभियोग्यता परीक्षण। ये क्या होता है भैया? भेदक परीक्षण वो होता है जो कि एक अनेक उप परीक्षण होते हैं जो व्यक्ति के विभिन्न क्षेत्रों की योग्यता की ओर इंगित करते हैं तथा जिन पर व्यक्ति के द्वारा प्राप्त अंकों की तुलना विवेचना व्यक्तिगत अधिक क्षमता वाले क्षेत्र को ज्ञात कर लिया जाता है। अब मतलब विभेदक, जैसे मान लीजिए एक बच्चा है, वो लिखने में बहुत अच्छा है लेकिन उसको याद बड़ा कम होता है, या फिर एक बच्चा है जो मैथ में बड़ा अच्छा है लेकिन इंग्लिश में कमज़ोर है, तो आप भेदक परीक्षण के द्वारा ये ज्ञात करेंगे कि बच्चे किन विषयों में अच्छे हैं और किन विषयों में कमज़ोर हैं। अलग अलग तरीके, कई उप परीक्षणों की सहायता से, ठीक है, आप यह ज्ञात करेंगे। अब देखिए, क्योंकि यह परीक्षण व्यक्ति की विभिन्न विभिन्न अभियोक्ताओं में विभेद को व्यक्त करता है, इसलिए इन्हें भेदक अभियोग्यता कहते हैं। इसको बस समझिए दोस्तों। अच्छा, विशिष्ट परीक्षण मतलब इन परीक्षण के माध्यम से व्यक्ति में निहित विशिष्ट योग्यता। अब मान लीजिए कोई बच्चा बड़ा क्रिएटिव है, ठीक है, वो बड़ा ही सृजनात्मक बच्चा है, तो उसकी उसकी यह विशिष्ट क्षमता की परीक्षण करने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, विशिष्ट अभियोग्यता। मतलब हम कहने का मतलब हम देख रहे हैं अभियोग्यता परीक्षण कि बच्चे की हम योग्यता की परीक्षण करने करेंगे। तो अभियोग्यता परीक्षण में दो होता है, एक तो जो अलग अलग होता है विभेदिक अभि अभि सॉरी भेदक अभि भेदक अभियोग्यता और दूसरा विशिष्ट अभियोग्यता। समझ में आ गई? चलिए बहुत से अब आइए, अब इसका महत्व क्या है, इसकी आवश्यकता क्या है। अगर हम किसी क्षेत्र में अभिक्षमता परीक्षण की बात करते हैं तो इसका सारा लाभ शिक्षक के क्षेत्र में ही देखने को मिलता है। वैसे इस परीक्षण का प्रयोग कई क्षेत्रों में, जैसे आर्मी, आईएएस, पीसीएस, मनोवैज्ञानिक क्षेत्र, हम तभी तो देखते हैं कि बच्चे के अंदर कितनी योग्यता है कि नहीं, जिले को संभाल पाएगा कि नहीं, देश की सुरक्षा कर पाएगा कि नहीं, ठीक है। परंतु इसका प्रयोग शिक्षा के क्षेत्र में इसलिए भी अत्यधिक महत्व है क्योंकि बालक के सही विकास को ही देश के भावी विकास के रूप में देखा जाता है। आने वाली पीढ़ी को सही तरीके से निश्चित करना एवं सही तरीके से उनके व्यक्तित्व का निर्माण करना यह शिक्षा के माध्यम से ही पूरा हो सकता है, ठीक है। चलिए बहुत से अब हम एक आखिरी प्रश्न देख लेते हैं, ग्रेडिंग प्रणाली, ठीक है, ग्रेडिंग प्रणाली। अब ग्रेडिंग प्रणाली क्या होता है तो आप सबको पता है, सीबीएसई में ग्रेड मिलता है, जैसे यूपी बोर्ड में सौ में मार्क्स मिलते हैं, सौ में अस्सी या सौ में नब्बे। सीबीएसई वाले क्या करते हैं, ग्रेड देते हैं। अब ग्रेड का मतलब क्या होता है, अब तो यूपी बोर्ड में भी ग्रेड आ गया। तो देखिए ग्रेड की पहले ज़रूरत क्या पड़ी। देखिए हमारे देश में ना क्या होता है कि हमारे देश में के परीक्षा, हमारे देश में वर्षों से इसके लिए परीक्षाएं व्यवस्था होती है, ठीक है। छात्र प्रश्न पत्र के दिए गए प्रश्नों को उत्तर देते हैं, परीक्षा द्वारा अंक प्रदान किए जाते हैं, ठीक है। जीरो से सौ तक अंक प्रदान किएंगे, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, इस अंक के आधार पर हम प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी और तृतीय श्रेणी, फर्स्ट डिवीजन, सेकेंड डिवीजन और थर्ड डिवीजन देते हैं। अब देखिए, अब एक चीज़ आई, अब इसमें एक दिक्कत यह है कि मान लीजिए कोई बच्चा 59.8% पाया है तो वो सेकेंड डिवीज़न हो जाएगा, और कोई बच्चा 60%, देखिए इन दोनों में अंक अंतर कितना है, 0.2 का, ठीक है। अब इसके साथ समस्या ये है कि बच्चा 59.8 पाके सेकंड डिवीज़न में चला गया और 60 पाके फर्स्ट डिवीज़न में आ गया, तो ये थोड़ा सा ये मतलब वहाँ पे अंतर हो जाता है, ठीक है। तो अब इस प्रकार के मूल्यांकन के विषय की प्रकृति अंकों के द्वारा निर्धारित होता है। जैसे गणित में, अब एक और चीज़ है, गणित में आप 100 में 100 प्राप्त कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई मैथ का बच्चा है तो वो 100 में 100 प्राप्त कर सकता है, लेकिन कोई बच्चा इतिहास का है तो इतिहास में 100 में 100 प्राप्त करना कठिन है, कठिन है कि नहीं। तो इसमें थोड़ा सा हमें क्या आ गया, पार्शियलिटी हमें देखने को मिल गई। तो इसी चीज़ को दूर करने के लिए ग्रेडिंग शिक्षा भाई, अंकन प्रणाली की इन कमियों के कारण माध्यमिक शिक्षा ने आ, तथा शिक्षक आयोग ने अंकों के स्थान पर ग्रेड प्रणाली का सुझाव दिया, ठीक है। अब ग्रेड प्रणाली में 1975 में एनसीईआरटी ने framework of curriculum for the ten years school में भी ग्रेड प्रणाली की सिफारिशें की गई हैं, ठीक है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति nineteen eighty six plan of action national policy में भी विश्वविद्यालय पर ग्रेडिंग प्रणाली की बात की गई है। अब ग्रेडिंग प्रणाली होता क्या है कि हमें उसके कुछ लोगों का मत है कि ये पाँच पाँच ग्रेड होते हैं, कुछ का सात, कुछ का नौ। अब होता क्या है, हम जो बच्चा बहुत अच्छा होता है उसे ए देते हैं, जो उससे थोड़ा कमज़ोर होता है उसे बी, उसे सी, ऐसे डी करके हम इसे देते हैं, ठीक है। अब आइए, ग्रेडिंग पद्धति में विद्यार्थी उनके उपलब्धियों का निष्पादन के परफॉर्मेंस के आधार पर प्रायः पाँच श्रेणियों में विभाजित करके अक्षर ग्रेड प्रदान किए जाते हैं। इसके लिए क्रमशः दो प्रकार के अक्षर ग्रेड होते हैं, पहला A B C D E और दूसरा O A B C D. मतलब ए मतलब सबसे अच्छा, ठीक है, बी मतलब उससे कम, जैसे इसको यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। ए मतलब आउटस्टैंडिंग, उत्कृष्ट, बी मतलब वेरी गुड, अच्छा है, सी मतलब अच्छा है, डी मतलब थोड़ा कमज़ोर है और ई मतलब बहुत कमज़ोर है। तो इस प्रकार से हम ग्रेडिंग सिस्टम देते हैं। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने नौ बिंदुओं में इसे बांटा है, A one, A two, B one, B two, C one, C two, D one, D two, ठीक है। चलिए, जिनके अनुरूप प्रशासित वाली सीमाएं इक्यानवे से सौ, जिस बच्चे को इक्यानवे से सौ मिलेगा वह ए वन में आएगा, इक्यासी से नब्बे ए टू में आएगा। तो इस प्रकार से इसे बांटा गया है, ठीक है दोस्तों। चलिए अब इस ग्रेडिंग प्रणाली की लाभ और हानि देख लेते हैं। तो ग्रेडिंग में क्या होता है कि ज़्यादा संख्या में बच्चे पास होते हैं, ठीक है। आंतरिक मूल्यांकन का विद्यालय स्तर पर छात्र के संबंध में सकारात्मक होते हैं।
यह विद्यार्थी की शैक्षिक निष्पादन में विशिष्ट सटीक जानकारी प्रदान करता है। यह परीक्षा परिणामों के प्रति समाज के लोगों को अब मतलब बच्चे ज़्यादा पढ़ने का मन लगाते हैं, बच्चों के अंदर फेल होने का डर नहीं रहता है, ठीक है। तो ये हो गई इसके लाभ। आप एक बार स्वयं से देख लीजिएगा। इसके हानियों में बात ये होती है ना कि अब जो बच्चा निन्यानवे लाया है और जो बच्चा नौ नौ नब्बे लाया है, उन दोनों को सेम ग्रेड दे दिया जाएगा ए वन। तो इसमें भी थोड़ी सी पार्शियलिटी है, लेकिन बच्चों का फ़ायदा है, किसी का नुकसान नहीं होगा, कोई फेल नहीं होगा, ठीक है। तो ये बेस्ट है। चलिए दोस्तों, ये हो गई ग्रेडिंग सिस्टम के लाभ और हानि, और इस प्रकार से हम परीक्षण प्रकार के बारे में तो दोस्तों इस प्रकार से हमने बहुत सारे प्रश्न देखे हैं परीक्षण के बारे में, और उम्मीद करते हैं आपको ये समझने वाली चीज़ है, आपको समझना पड़ेगा। एग्जैक्ट शब्दों में कोई याद नहीं कर सकता, ना आप ना हम ना कर, क्योंकि ये एग्जैक्ट शब्दों में किताबों में भी ये बहुत रिसर्च करके, बहुत किताबों से और बहुत गूगल की सहायता से ये आपके लिए तैयार किया गया है। आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो को देख लिए, समझ आ गया होगा, एक बार और देख लीजिएगा और बस बस हो गया। एग्ज़ाम में आए तो लिख लीजिए। बस एक आप काम ज़रूर करिएगा, वो काम ये करिएगा, मैं आपको थोड़ा सा अपनी तरफ से, जैसे कि मान लीजिए मानकीकृत परीक्षण स्टैंडर्डाइज, अब इसकी थोड़ा सा हेडिंग बढ़ा, जैसे इसकी विशेषता, इसके गुण, इसके लाभ, इसकी प्रकृति, थोड़े से बिंदुओं को बढ़ा के उसमें शब्दों को ऐड जरूर करिएगा। करेंगे? चलिए बहुत अच्छा दोस्तों, अपने तरीके से इसको बहुत अच्छे से लिखिएगा। ये अब भी तो मेरी कोशिश थी कि मैंने कैसे बताया। दोस्तों मुझे इस वीडियो का ना आपकी फीडबैक का मुझे बेसब्री से इंतजार रहेगा। मैं कमेंट का इंतज़ार करूंगा, आपके एक एक कमेंट को मैं पढ़ूंगा कि यह पूरा वीडियो आपको कैसा लगा, ठीक है। अगर अच्छा लगा हो प्लीज़ अपनी राय कमेंट में ज़रूर दें, वीडियो को लाइक कर दीजिए, और नहीं जुड़े हैं वीडियो से चैनल से अगर सब्सक्राइब करके तो चैनल से सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए दोस्तों। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से जुड़ जाइए और बस कमर कस लीजिए, पढ़ाई करना है और बहुत अच्छे नंबर से हमें पास होना है, ठीक है दोस्तों। बाकी इसके अलावा हम अगले वीडियो में पूरे क्रियात्मक अनुसंधान को देखेंगे और उसके अगले वीडियो में हम पूरे सांख्यिकी के प्रश्न को देखेंगे, ठीक है, ऐसे करके हम पढ़ेंगे। चलिए दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। वीडियो को लाइक करिए और कमेंट में अपनी राय दें, यह वीडियो आपको कैसी लगी। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।